नमस्कार दोस्तों, मैं Miscellaneous Master फिर से हाजिर हूं अपने एक नए वीडियो के साथ। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। दोस्तों ये एक कैबिनेट मीटिंग था आज के दिन में शाम के टाइम पे, तो उसके रिगार्डिंग जो मीटिंग में जो central government employee और पेंशनर है उनके डीए के रिगार्डिंग मीटिंग हुआ और जो ऑर्डर आया वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। क्या बोला जा रहा है डीए में। Cabinet approve release of additional installment of dearness allowances to central government employee and dearness relief to pensioner. DA मिलता है जो वर्किंग है और डीआर हो जाता है जो पेंशनर है central government employee का। और ये जो इफेक्ट लागू हो रहा है वो एक एक दो हज़ार बाईस से लागू हो रहा है, मतलब जनवरी 2022 से ड्यू था, तो ये आज तो तीस तारीख ऑलरेडी हो गया, तो मार्च के सैलरी के साथ तो उनको नहीं मिलेगा जो भी वर्किंग है या फिर पेंशनर है। इन अप्रैल में ये मिलेगा, अप्रैल के सैलरी के साथ भी आएगा और प्लस तीन महीने का एरियर जोड़ के भी मिलेगा, क्योंकि एक एक दो हज़ार बाईस से ड्यू था। तो ये मीटिंग में तय किया गया। अभी तक जो आपको मिलता था वो thirty one percent D A मिलता था, जो भी central government employee और पेंशनर है जितना आपका बेसिक है उसका थर्टी वन परसेंट आपको डीए मिलता था, जो कि तीन परसेंट अब बढ़ा दिया गया है एक एक दो हज़ार बाईस से। तो अब नया जो रिवाइज डीए जो है वो थर्टी फोर परसेंट हो गया, थर्टी वन से तीन परसेंट बढ़ा कर थर्टी फोर परसेंट हो गया। तो इसका सीधा बेनिफिट जितने भी central government employee हैं और जो रिटायर हो चुके हैं, जो पेंशनर हैं, उन दोनों को इसका बेनिफिट मिलेगा। और डीए का इफेक्ट जो होता है वो जो आपका ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज होता है उस पर भी डीए मिलता है, तो इसलिए उसमें भी फ़र्क आएगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज का जो डीए है उसमें भी आपका वृद्धि होगा, तो तीन परसेंट का आपका बेसिक का इंक्रीमेंट आपको होने वाला है। और ये जो डीए का इंक्रीमेंट हुआ इसमें forty seven point six eight lakh जो है वो central government employee है और sixty eight point six two lakh pensioner है, मतलब पेंशनर जो है अड़सठ लाख बासठ हज़ार है और जो वर्किंग सेंट्रल गवर्नमेंट है वो सैंतालीस लाख अड़सठ लाख है। तो इससे एडिशनल जो खर्चा आएगा सेंट्रल गवर्नमेंट का डीए देने से वो नौ हज़ार पाँच सौ चौवालीस दशमलव पाँच करोड़ का सालाना एक्स्ट्रा खर्च आएगा सेंट्रल गवर्नमेंट का। ये जितना तीन परसेंट डीए बढ़ा उसको पे करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो एस्टिमेट निकाला वो ये बताया है। तो अभी आपका जो भी बेसिक पे होगा उसके अकॉर्डिंग आप अपना कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपका जो सैलरी में डीए के कारण तीन परसेंट डीए बढ़ने से क्या इंक्रीमेंट होगा। और ये जो इफेक्ट लागू होगा ये एक जनवरी 2022 से होगा, तो जितने पीछे का आपका ड्यू होगा तीन महीने का तो उसका एरियर मिलेगा, प्लस अप्रैल का जो सैलरी आएगी उसके साथ ऐड होकर अब थर्टी फोर परसेंट डी आपको मिलना शुरू हो जाएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट जरूर करें, और जो लोग चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।